स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से। मंदाकिनी नदी निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? A Bhagirathi, B Sharda, C Alaknanda, D Yamuna. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी अलकनंदा। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। मंदाकिनी नदी उत्तराखंड में अलकनंदा नदी की एक सहायक नदी है। यह नदी रुद्रप्रयाग और सोनप्रयाग क्षेत्रों के बीच लगभग इक्यासी किलोमीटर तक बहती है और चोराबारी ग्लेशियर से निकलती है। सोनप्रयाग में यह सोनगंगा नदी में मिल जाती है और उखीमठ में यह मध्य महेश्वर मंदिर से होकर बहती है। साथ ही अंत में यह अलकनंदा नदी में मिल जाती है और अलकनंदा नदी गंगा में मिल जाती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न से। राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष में लागू किया गया था? ए 2010, बी 2012, सी 2016, डी 2020। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए 2010। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम 2010 को 18 अक्टूबर 2010 को लागू किया गया था। इस अधिनियम के तहत राष्ट्रीय हरित अधिकरण यानी एनजीटी की स्थापना की गई थी। चलिए अब जानते हैं एनजीटी की स्थापना के बारे में। पर्यावरण से जुड़े मामलों को तेजी से निपटाने के लिए एनजीटी की स्थापना की गई। एनजीटी पर्यावरण से जुड़े कानूनी अधिकारों को लागू करता है। यह व्यक्तियों और संपत्तियों को हुए नुकसान के लिए मुआवजा देता है। अगला प्रश्न है, प्राचीन काल में मगध साम्राज्य का पहला राजवंश कौन सा था? ए हर्यक राजवंश, बी शिशुनाग राजवंश, सी नंद राजवंश या डी मौर्य राजवंश। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए हर्यक राजवंश। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। बिहार के पटना और गया जिलों की भूमि में स्थित मगध प्राचीन भारत का एक महत्वपूर्ण राज्य था। बौद्ध ग्रंथों के अनुसार मगध का प्रथम शासक बिंबिसार था, जो हर्यक वंश का था। इसलिए मगध राजवंश का प्रथम राजवंश हर्यक वंश ही माना जाता है। बिंबिसार ने अपने समय के प्रमुख राजवंशों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित करके अपनी स्थिति मजबूत कर ली थी। इस क्रम में उसने सर्वप्रथम लिच्छवी गणराज्य के शासक चेटक की पुत्री चेलना से विवाह कर मगध की उत्तरी सीमा को सुरक्षित किया। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग की सिफारिशों को संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखता है? ए अनुच्छेद दो सौ छिहत्तर, बी अनुच्छेद 280, सी अनुच्छेद दो सौ इक्यासी या डी अनुच्छेद दो सौ तिरालीस। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी अनुच्छेद दो सौ इक्यासी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है। राष्ट्रपति को वित्त आयोग गठित करने का अधिकार होता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ इक्यासी के अंतर्गत राष्ट्रपति वित्त आयोग की सिफारिशें संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष प्रस्तुत करता है। राज्य वित्त आयोग का गठन भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो की धारा एक द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से कार्य भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा किए जाते हैं? एक, निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन। दो, मतदाता सूची तैयार करना। तीन, विभिन्न राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करना। चार, राजनीतिक दलों के लिए आचार संहिता तैयार करना। पाँच, चुनाव कराना। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से विकल्प सही है या सही है? ए केवल एक, बी एक दो और तीन, सी एक तीन और पाँच, डी उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी उपर्युक्त सभी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। संविधान के भाग पंद्रह के अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस में चुनाव से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं। भारत का निर्वाचन आयोग एक स्थायी एवं संवैधानिक निकाय है। भारत के निर्वाचन आयोग के कार्य, निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन, मतदाता सूची तैयार करना, विभिन्न राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करना, राजनीतिक दलों के लिए आचार संहिता तैयार करना, चुनाव कराना। अगला प्रश्न है, गरासिया जनजाति निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? A Madhya Pradesh, B Uttar Pradesh, C Jharkhand, D Rajasthan. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी राजस्थान। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। मीना और भील के बाद गरासिया जनजाति राजस्थान के सबसे प्रमुख जनजाति है। वह मुख्य रूप से दक्षिणी राजस्थान में होती है और चौहान राजपूत वंश से संबंधित हैं, लेकिन वर्तमान में वे भीलों की तरह आदिम प्रकार का जीवन जीने लगे हैं। इनमें तीन प्रकार के विवाह प्रचलित हैं, मोरबंधिया, पहरवाना और तानाना। अगला प्रश्न है, एंटी डंपिंग शुल्क के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, टैरिफ और व्यापार पर सामान्य समझौते उन्नीस सौ चौरानवे के अनुच्छेद छह के कार्यान्वयन पर समझौता विश्व व्यापार संगठन के सदस्यों द्वारा एंटी डंपिंग उपायों के अनुप्रयोग को नियंत्रित करता है। दो, एंटी डंपिंग उपाय विश्व व्यापार संगठन के सदस्य द्वारा की गई द्विपक्षीय कार्रवाइयां हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। टैरिफ और व्यापार पर सामान्य समझौता उन्नीस सौ चौरानवे के अनुच्छेद छह के कार्यान्वयन पर समझौता भारत सहित विश्व व्यापार संगठन के सदस्यों द्वारा एंटी डंपिंग उपायों के आवेदन को नियंत्रित करता है, अतः कथन एक सही है। निष्पक्ष व्यापार प्रथाओं को सुनिश्चित करने के लिए जिनेवा स्थित विश्व व्यापार संगठन की बहुपक्षीय व्यवस्था के तहत सुरक्षात्मक उपाय के रूप में एडी शुल्क लागू किया जाता है। एंटी डंपिंग समझौते के अनुसार एंटी डंपिंग उपाय किसी देश द्वारा अपने घरेलू उद्योगों को नुकसान से बचाने के लिए अपनाए जाते हैं। भारत ने पहले भी अन्य देशों, विशेषकर चीन से कम लागत वाले आयातों पर अंकुश लगाने के लिए विभिन्न उत्पादों पर एंटी डंपिंग शुल्क लगाया है, अतः कथन दो सही नहीं है। अगला प्रश्न है, निसार उपग्रह के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसका निर्माण संयुक्त राज्य अमेरिका के सहयोग से किया गया था। दो, इसे इसरो के जीएसएलवी मार्क थ्री का उपयोग करके पृथ्वी की उच्च कक्षा में प्रक्षेपित किया जाएगा। तीन, यह एल बैंड और एस बैंड दोनों रडार प्रणालियों से सुसज्जित पहला उपग्रह है।
उपर्युक्त कथनों में से कितने सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। NASA ISRO synthetic aperture radar का निर्माण वर्ष 2014 के साझेदारी समझौते के तहत अमेरिका और भारत के सहयोग से किया गया है। इसे भारत के आंध्र प्रदेश स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से प्रक्षेपित किया जाएगा। अतः कथन एक सही है। इस उपग्रह को इसरो के भूतुल्यकालीन उपग्रह प्रमोचन रॉकेट मार्क टू का उपयोग करके पृथ्वी की निम्न कक्षा में प्रक्षेपित किया जाएगा। अतः कथन दो सही नहीं है। इसमें दो उन्नत रडार प्रणालियां शामिल हैं, नासा का एल बैंड रडार और इसरो का एस बैंड रडार, जिससे यह ऐसी दोनों रडार प्रणालियां ले जाने वाला पहला उपग्रह बन जाएगा। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यूनेस्को ग्लोबल जियो पार्कों को चार वर्षों के लिए नामित करता है, जिसके बाद उनका पुनर्मूल्यांकन किया जाता है। दो, भूविरासत स्थलों में ज्वालामुखी संरचनाएं, जीवाश्म समृद्ध क्षेत्र, गुफाएं, पर्वत श्रृंखलाएं, हिमनद विशेषताओं के साथ खनिज समृद्ध क्षेत्र शामिल हो सकते हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी न तो एक और न ही दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। UNESCO Global Geopark अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर महत्वपूर्ण भूवैज्ञानिक स्थलों के साथ एकीकृत ऐसे भौगोलिक क्षेत्र हैं जिन्हें संरक्षण, शिक्षा और सतत विकास हेतु समग्र दृष्टिकोण के साथ प्रबंधित किया जाता है। यूनेस्को ग्लोबल जियोपार्कों को चार वर्षों के लिए नामित किया जाता है, जिसके बाद उनका पुनर्मूल्यांकन किया जाता है। अतः कथन एक सही है। साथ ही ऐसे भूविरासत स्थलों में ज्वालामुखी संरचनाएं, जीवाश्म समृद्ध क्षेत्र, गुफाएं, पर्वत श्रृंखलाएं, हिमनद विशेषताओं के साथ खनिज समृद्ध क्षेत्र शामिल हो सकते हैं। अतः कथन दो सही है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। एक, अठारह सौ निन्यानवे में उलगुलान आंदोलन शुरू किया गया। दो, उन्नीस सौ में जामकोपाई जंगल में उनके गुरिल्ला समूह के साथ ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया। तीन, झारखंड राज्य की स्थापना 2000 में उनकी जयंती पर की गई थी। निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तित्व इन विशेषताओं द्वारा सर्वोत्तम वर्णित किया गया है? A Sidhu Murmu, B Birsa Munda, C Laxman Naik, D Tirot Singh. इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।